सब्सक्राइब कीज़े डिफेंस स्कुएट चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट डिफेंस वीडियो सबसे पहना देखने के लिए हलो फ्रेंड्स सुआगत है आपका डिफेंस ग्यान सरीस के एक फ्रेस एपिसोड में हमने अपने पिछले डिफेंस अपडेट में आपको बताया था कि अमेरिका चाहता है कि भारत रशिया के S-400 सिस्टम की बजाए उनके पैट्रियोट मिसाइल डिफेंस सिस्टम को खरीदे तो आज के एपिसोड में हम अमेरिका के Patriot missile defense system और रशिया के S-400 system के बीच एक comparison करने वाले हैं जिसमें हम जानेंगे कि अमेरिका द्वारा पेस किया गया ये प्रस्ताव भारत के लिए फाइदेवन सापित हो सकता है या नहीं So without wasting any time, let's begin Patriot और S-400 दोनों ही air defense system है और अमेरिका ने S-400 के बदले Patriot PAC-3 air defense system का प्रस्ताव रखा है जो कि Patriot missile का सबसे advanced version है Patriot को US company Raytheon ने manufacture किया है और इसे US Army की service में 1982 में सामिल कर दिया गया था और जबकि Russia के S-400 system को Russian company faculty design bureau ने manufacture किया है और ये Patriot missile system के मुकाबले में काफी नया है क्योंकि इसे Russian service में 2007 में सामिल किया गया था Patriot system को खास तोर पर large administrative और industrial centers को सुरक्षय प्रदान करने के साथ-साथ naval और air bases को हवाई खत्रों से बचाने के लिए design किया गया है और जबकि S-400 एक anti-aircraft medium और long range missile system है जिसे आज के समय के सभी modern air और space हमलों को रोपने के लिए design किया गया है मौझूदा समय में Patriot system को United States, Germany, Japan, United Arab Emirates, Taiwan, Netherland, South Korea, Saudi Arabia, Spain, Greece, Israel, Bahrain, Egypt और Jordan जैसे देस इस्तिमाल कर रहे है और जबकि S-400 system को मौझूदा समय में रश्या के अलावा केवल टर्की और चाइना ही इस्तिमाल कर रहे है और भविश्य में इसे Saudi Arabia, India और Bahrain जैसे देसो द्वारा भी इस्तिमाल किया जा सकता है और अगर बात करें इनके specifications की तो इसमें S-400 पेट्रियोट सिस्टम से काफी जादा आगे है क्योंकि S-400 सिस्टम को अभी कुछी समय पहले विक्सित किया गया है यानि इसको ऐसे समय पर विक्सित किया गया है जब technology काफी जादा advance हो चुकी थी और जबकि Patriot सिस्टम को 1980 की दसक में उस समय की मौझूदा technology के इसाब से विक्सित किया गया है हाला कि इसमें 1982 से लेकर अभी तक कई सारे advancement किये जा चुके हैं लेकिन अभी भी ये सिस्टम S-400 से काफी पीछे है S-400 सिस्टम की range 400 km तक है और जबकि Patriot PAC-3 की range केवल 40 km तक है S-400 मिसाइल 17,000 km प्रति घंटा के रफ्तार से चलने में सक्षम है और जबकि Patriot PAC-3 सिस्टम की अधिक्तम रफ्तार केवल 5,062 km प्रति घंटा है S-400 सिस्टम को केवल 5 मिनट से भी कम समय में तैनाद किया जा सकता है और जबकि Patriot PAC-3 सिस्टम को तैनाद किया जाने के लिए कम से कम 30 मिनट तक का समय चाहिए S-400 सिस्टम का reaction time 10 सेकेंड है और जबकि Patriot सिस्टम का reaction time 15 सेकेंड है S-400 90 डिगरी के angle तक missile को launch कर सकता है और जबकि Patriot सिस्टम केवल 38 डिगरी के angle तक की missiles को launch करने में सक्षम है हाला कि America द्वारा इस Patriot PAC-3 सिस्टम का काफी ज़्यादा promotion किया गया है लेकिन इसका जितना promotion किया गया है उस हिसाब से इसमें कोई भी ऐसी capabilities मौझूद नहीं है और जबकि इसके मुकाबले में S-400 काफी ज़्यादा advanced और powerful सिस्टम है और ये अभी तक का सबसे best air defense सिस्टम है और इसके साथ ही इस सिस्टम को विक्सित करने वाला देश यानि कि रशिया काफी लंबे समय से भारत का एक बहुत reliable defense partner रहा है और भारत के defense सिस्टम को विक्सित करने में रशिया का भी काफी एहम योगदान रहा है तो ऐसे में अमेरिका के इस Patriot PAC3 सिस्टम के प्रस्ताव को सुईकार करने का कोई भी मतलब नहीं बनता है तो हुमारे आज के इस episode के लिए इतना ही अगर इस वीडियो को लेकर आपको कोई सुझाव या suggestions हो तो उसे comment section में share जरूर करें और अगर आप कोई वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को like करें और अपने friends के साथ share करें और अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe करना ना भूलें